हेलो एवरीवन, Neha ki pakashala में आप सबका स्वागत है। I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज मैंने तैयार करी है मक्के की सिंपल सी कचौड़ियाँ। वैसे आपने आलू भर के तो कचौड़ियाँ बहुत बार बनाई होंगी मक्के की, लेकिन अगर कभी जल्दी हो, टाइम कम हो, तो इस तरह आप मक्के की कचौड़ियाँ तैयार कीजिए। बहुत ही जल्दी बनती हैं, झटपट तैयार होती हैं और बहुत tasty लगती हैं। मसालेदार कचौड़ियाँ हैं, आपको बहुत ही पसंद आने वाली हैं। और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो ज़रूर देखिए। आपके लाइक्स मुझे बहुत कम मिल रहे हैं, प्लीज़ मुझे लाइक ज़रूर कीजिए मेरे वीडियो को। अब हम इसकी recipe स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने अपनी फैमिली के अकॉर्डिंग दो बड़ी कटोरी मक्के का आटा लिया है। अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच मैंने भर के लिया है इसमें धनिया पाउडर, थोड़ा सा आधा चम्मच मैंने गरम मसाला लिया है और एक चम्मच, आधी चम्मच करीब है लाल मिर्च पाउडर। और इसमें नमक आप ऐड कीजिए अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग रखिए और मसाले, मसाले भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रखिए। आप मिर्ची ज़्यादा डाल सकते हैं। इसमें मैंने थोड़ा डाला कटा हुआ बारीक धनिया, ये देखिए पूरा धनिया मैंने इसमें डाल दिया। अब इसमें ना मैं थोड़े से, उम, आलू मैंने उबाल कर रखे थे, उन्हें भी मैं एकदम से बारीक करके इसी में मिक्स कर दूँगी। आप आलू फिल करके बनाते हो, आलू आप इसमें मिक्स करके बनाइए। बिल्कुल आपको जैसे आप स्टफ वाली कचौड़ियाँ बनाते हो बिल्कुल आपको वही टेस्ट आएगा और मसालेदार बहुत बनेंगी। देखिए अभी सारे आलू मैंने इसी में अच्छे से मिक्स कर दिए। बस ये है कि आलू को आप अच्छे से बारीक कर लीजिएगा बिल्कुल, ताकि एकदम से आटे में मिक्स हो जाए, गांठ ना रहे कोई भी। अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए पूरे आटे में। अब ये मिक्स हो गया है। देखिए जितना अच्छे से आप मिक्स कर लेंगी ना उतना ही आपको कचौड़ियाँ अच्छी बनेंगी। अब थोड़ा थोड़ा सा आटा मैं गूँथती जाऊंगी। इतना सा मैंने आटा गूँथ लिया है पानी लगाकर, और छोटी छोटी सी कचौड़ियाँ मैं बेल लूँगी। ये देखिए ये मैंने फ्राई कर लिया, मैंने कढ़ाई चढ़ा ली थी और बस कचौड़ियाँ हमारी तैयार होने लगी। देखिए बनी बढ़िया कचौड़ियाँ ना, जितनी झटपट तैयार होती हैं ना खाने में उतनी ही tasty बनती हैं। बनाने में इसको आपको मुश्किल से पाँच मिनट लगता है। और देखिए तैयार हो गई है हमारी ढेर सारी कचौड़ियाँ। जबकि आपको आप वैसे बनाते हैं कचौड़ियाँ भर के तो बहुत टाइम लग जाता है और जल्दी तैयार भी नहीं हो पाती। कभी भी आपको जल्दी हो ना, आप इस तरह कचौड़ियाँ बना के देखिए मक्के की, टेस्ट भी अच्छा आता है और खाने में भी बहुत क्रिस्पी होती हैं, बहुत tasty बनती हैं। चलिए अब मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।